मानव आंख के रॉड और कोन। रेटिना आंख के पीछे का भाग है जिसकी कोशिकाएं प्रकाश पड़ने पर अनुक्रिया या रिस्पॉन्स करती हैं। इन विशेष कोशिकाओं को फोटोरिसेप्टर कहा जाता है। रेटिना में फोटोरिसेप्टर कोशिकाओं के दो प्रकार होते हैं, छड़ और शंकु। छड़ और शंकु आंख की रेटिना में नर्व इंपल्स उत्पन्न करते हैं जो ऑप्टिक तंत्रिकाओं से होते हुए व्यत्यासिका यानी कियास्मा में जाते हैं, जिसे वे आंशिक रूप से पार कर पाते हैं। आंखें देखने के लिए संवेदी अंग आंखें सिर के सामने होती हैं, लेकिन वास्तविकता में मस्तिष्क का पीछे तथा किनारे का क्षेत्र देखने की चेतना पैदा करता है। मानव आंख की छड़ या रॉड कोशिकाएं। रॉड कोशिकाएं प्रकाश और अंधेरे के परिवर्तन, आकार तथा संचार के प्रति सबसे अधिक संवेदनशील होती हैं और उनमें केवल एक ही प्रकार के प्रकाश के प्रति संवेदनशील पिगमेंट होते हैं। रॉड कोशिकाएं रंगीन दृष्टि के लिए अच्छी नहीं होती। कम रोशनी के एक कमरे में हम अपनी रॉड कोशिकाओं का ही प्रयोग करते हैं, परंतु यहाँ हम कलर ब्लाइंड होते हैं। रॉड कोशिकाएं रेटिना की परिधि में शंकु कोशिकाओं की तुलना में काफी अधिक होते हैं। मानव आंख की शंकु या कोन्स कोशिकाएं। कोन्स कोशिकाएं रॉड कोशिकाओं के समान में प्रकाश के प्रति इतनी संवेदनशील नहीं होती, परंतु कोन कोशिकाएं तीन अलग-अलग रंग, हरे, लाल या नीले रंग में से एक के लिए सबसे अधिक संवेदनशील होती हैं। कोन्स कोशिकाओं से संकेत मस्तिष्क को भेजा जाता है, जो इन संदेशों को रंग की अवधारणा में परिवर्तित करता है। मानव रेटिना में लगभग 60 लाख कोन कोशिकाएं होती हैं।